हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। तो हम देख रहे थे अपनी MCQ सीरीज़ और आज हम MCQ सीरीज़ में अपनी स्टार्ट करने वाले हैं POC 3rd, यानी कि हमारी होगी pharmaceutical organic chemistry 3rd। तो यहाँ हम सबसे पहले इसकी यूनिट फर्स्ट लेकर आए हैं और इसका हमारा टॉपिक का नाम क्या है, Stereo isomerism, और उसमें भी हमारा क्या है, Optical isomerism. अब बात करें अगर पूरे ऑर्गेनिक की हम देखें तो ऑर्गेनिक में थोड़े MCQs हमारे टफ से हो जाते हैं। इसके पीछे रीज़न क्या होता है कि यहाँ पर हमारे होते हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर, और स्ट्रक्चर होने की वजह से क्या होता है कि हमको एनालाइज करना पड़ता है, सोचना पड़ता है और एक दूसरे से कंपेयर करना पड़ता है। क्योंकि Optical isomerism में क्या है, इनएंशियोमर, डाइएनएंशियोमर, और यहाँ पर हमारे क्या होते हैं, एक ये कंपाउंड होगा, एक ये होगा, और हमको क्या करना होगा, इसको इससे दोनों को कंपेयर करके बताना है कि इनके बीच में क्या रिलेशन है, इनएंशियोमर है कि डाइएनएंशियोमर, डाइएनएंशियोमर है, क्या क्या चीज़ है, मतलब ये सारी चीज़ें हमको यहाँ पर पता करनी पड़ती हैं। तो इसलिए थोड़े से स्लाइटली टफ हो जाती है। बाकी आपको इसमें प्रैक्टिस करनी ही करनी पड़ेगी अगर आपको MCQ organic में अच्छा करना है तो, ठीक है। तो बात करें यहाँ पर हम लेकर आए MCQ, तो ये हमारे स्पेशली वैसे तो AKTU के लिए है, लेकिन अगर जितने भी कॉलेज PCI को फॉलो करते हैं उन सभी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि ये हमारे SYLLABUS के अकॉर्डिंग है। और वैसे भी हमारे जी पैट नाइपर सभी में ये हमारे काम आने वाले हैं, क्योंकि SYLLABUS ऑलमोस्ट लगभग लगभग सभी का सेम होता है। तो यहाँ पर टोटल हम 50 MCQ आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बात करें यहाँ पर आपको करना क्या होगा कि जैसे मैं यहाँ आपके सामने MCQ रखूँगा, फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर उसको गैस करना है, और इसमें कुछ कुछ MCQ ऐसे होंगे जैसे ये नाम हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई, तो आप इसको ऐसे दिमाग में नहीं बना पाएंगे। तो आप अपने पास एक कॉपी और पेन लेकर बैठिए साथ के साथ, और वहाँ आपको करना क्या है कि इधर जैसे ये हमने बताया तुरंत आप वहाँ पर इसको ड्रॉ कीजिए और उसके बाद आप इन दोनों को कंपेयर करके देखिए कि क्या इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और जब आपके फाइनल एग्जाम के पेपर होंगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो अपनी कॉपी और पेन जरूर जरूर लेकर बैठिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हम ये वाली सीरीज़। तो पहला हमारे यहाँ क्वेश्चन आता है hexane and 3 methyl pentane are example of. तो इन दोनों में मतलब क्या रिलेशनशिप है, ये किसके एग्जांपल है, ये आपको यहाँ बताना है। तो आप लोग यहाँ सोचिए, बाकी मेरा मतलब है कि आप लोग यहाँ पर अगर कॉपी पर ड्रॉ कर करके देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो इसका हमारा राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा कि ये हमारे कंस्टिट्यूशनल आइसोमर्स होते हैं। अब कंस्टिट्यूशनल आइसोमर्स क्या होते हैं, एक मिनट मैं आपको बता दूँ। जैसे मान लो ये हमारा कोई कंपाउंड है ए बी सी डी, अब सेम हमारा इसी की तरह कंपाउंड होगा, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा, लेकिन क्या होगा, इनकी जो पोजीशन होगी हमारी, यानी कि कनेक्टिविटी है एक तरह से वो चेंज हो जाएगी। जैसे मान लो ये ए वाला हमारा इस बार यहाँ ना होकर यहाँ पे कनेक्ट हो गया, या कहीं पर भी हो सकता है, फिक्स नहीं है कि ये इधर ही होगा, बस इनकी कनेक्टिविटी चेंज हो जाती है। जैसे मान लो इधर हो गया ए बी सी डी, तो आप देखेंगे यहाँ ए ऊपर था, यहाँ ए इधर हो गया, यहाँ पर डी इधर था, यहाँ डी इधर हो गया। तो इस तरह के हमारे कंपाउंड्स कहलाते हैं कंस्टिट्यूशनल आइसोमर्स, यानी कि उनकी जो कनेक्टिविटी है एटम की वो थोड़ी क्या हो जाती है, अलग अलग हो जाती है, ठीक है फ्रेंड। तो इस तरह इसका जो राइट आंसर हमारा क्या होगा यहाँ पर डी होगा। सेकंड हमारा यहाँ पर आता है सिस ट्रांस आइसोमर्स आर। तो सिस ट्रांस आइसोमर्स क्या होते हैं, ये तो बहुत ही ज़्यादा इजी है, ये हमारे ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म में आते हैं और ये हमारे ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स कहलाते हैं। यहाँ ज्योमेट्रिकल कर लेना बहुत ईजी है, ठीक है। थर्ड इसका आंसर हो गया। फिर हमारा थर्ड आता है यहाँ पर Two R four S two four dichloropentane and two R four two S four R two four dichloropentane. तो आप जब इसको नोटबुक में अपने बनाएंगे, फिर आप इसको जब चेक करेंगे तो आप देखेंगे ये हमारे क्या होने हैं यहाँ पर आइडेंटिकल होते हैं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सी, कि ये हमारे क्या होते हैं एक दूसरे के आइडेंटिकल होते हैं। बना के आप देखेंगे तब आपको यह समझ आएगा, ऐसे आप कंफ्यूज हो जाएंगे। फोर्थ हमारा आता है which of the following molecules is achiral. तो इन चारों में से कौन सा हमारा कंपाउंड अकायरल है, ये चीज़ आपको यहाँ पे पता लगानी है। तो अकायरल हमारा क्या होता है कि यहाँ पर हमारे जो कंपाउंड होंगे वो क्या होंगे, उनके चारों के चारों हमारे सेम नहीं होते। जैसे कोई कार्बन है तो इस पर चार कनेक्ट हो गए, तो ये चारों के चारों हमारे क्या होंगे, सेम नहीं होंगे, कहीं ना कहीं कोई डिफरेंट होता है। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको पता लगानी है। तो यहाँ जब आप एक बार इन चारों को देखेंगे बना के, पहली पहली बार आप बना के देखेंगे, बाद में आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, आप ऐसे ही इसको पता लगाने लगेंगे। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा यहाँ पर सोचिए, बाकी आप लोग सॉल्व कीजिए। बाकी इसका राइट आंसर हमारा क्या है, डी है, यानी कि two S four R two four dichloropentane, ठीक है फ्रेंड, इसका राइट आंसर हमारा डी है। फिर फिफ्थ हमारा आता है which statement is not true for a meso compound. तो meso compounds के लिए हमारा इसमें से कौन सा स्टेटमेंट हमारा ट्रू नहीं है, तो आप इसको वीडियो को पुश कीजिए। तो बाकी एक टर्म और मैं बता दूं, स्टीरियोजेनिक जो टर्म आ रहा है ना, इसका मतलब ये होता है कि जैसे मान लो कोई भी हमारा ये बना हुआ है तो ये बीच की चीज़ हमारी स्टीरियो सेंटर कहलाती है। अब यहाँ पर स्टीरियो सेंटर यहाँ पर क्या है, स्टीरियोजेनिक वाला क्या होता है कि ऐसी चीज़ यहाँ पर जैसे मान लो ये दो हैं और यहाँ ए है, यहाँ बी है, सी है, डी है, तो अगर हम किसी दो को आपस में चेंज कर देंगे तो हमारा जो पूरा का पूरा होल कंपाउंड होगा वो भी हमारा पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा, मतलब अलग हो जाएगा। तो इसी को हम यहाँ पर स्टीरियोजेनिक सेंटर बोलते हैं, ये वाला। तो ये चीज़ आप टर्म समझ गए। अब आप यहाँ पता लगाइए कि इसका क्या राइट आंसर हमारा हो सकता है। तो पहला term the specific rotation है जीरो डिग्री, ये तो हमारा meso compounds का टर्म होता ही है, तो ये हमारा not true में नहीं आएगा। फिर these are one or more plane of symmetry भी हमारी इसमें होती है। फिर more than one stereo centre must be present, ये हमारा होता है हाँ, क्योंकि अभी मान लो कोई सिंगल वाला ये है तो है, अब मान लो कोई डबल वाले भी तो होते हैं ये वाले, तो दो स्टीरियो सेंटर हो गए हमारे। अब यहाँ पर आता है the stereo chemical level R and S must be identical for each stereogenic centre, तो ये हमारा इसमें टर्म गलत है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी हो जाएगा। यहाँ पर थर्ड का हमारा राइट आंसर, सॉरी यहाँ पर फोर्थ, फिफ्थ का, फिफ्थ का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर डी हो जाएगा, ठीक है। अब हम यहाँ देखते हैं सिक्स हमारा है which is a meso compound. तो इन चारों में से कौन सा हमारा meso compound है, तो यहाँ पर आप सोचिए। बाकी जो इसका राइट आंसर हमारा क्या है, डी है, two R four S two four dibromo pentane. Seventh वाला ये हमारा एक तरह से न्यूमेरिकल की तरह है, तो यहाँ पर तो मैं कहूँगा आप वीडियो को पुश कीजिए, नोट डाउन कीजिए पूरे के पूरे को, और उसके बाद आप नोटबुक में सॉल्व कीजिए, फिर आप यहाँ पर देखिए। तो यहाँ ये पूछा है कि इसमें जो हमारा एक मिक्सचर फॉर्म हो रहा है तो उसमें आर कितना बनेगा और एस कितना बनेगा। तो जब आप इसको पूरे को सॉल्व करेंगे आपका आंसर निकल के आना चाहिए यहाँ पर बी वाला कि 25% आर एंड 75% एस, और ये होगा तो ये हमारा एक ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड होगा, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पर अब देखिए एट्थ हमारा क्वेश्चन है which one of the following can exist in optically active form. तो इन चारों में से कौन सा हमारा कंपाउंड है जो ऑप्टिकली एक्टिव फॉर्म में यहाँ प्रेजेंट होता है, तो आप लोग इसका सोचिए। बाकी इसका जो राइट आंसर हमारा क्या होगा यहाँ पर बी होगा, trans one three dichloro cyclohexane. ठीक है, नाइन्थ हमारा है which of these a comparatively insignificant factor affecting the magnitude of specific optical rotation. मतलब कोई कंपाउंड है उसका जो मैग्नीट्यूड है ऑप्टिकल रोटेशन का जो मतलब टर्म है, आप सिंपल समझ लो, वो इन चारों में से कोई एक ऐसा फैक्टर है जो उस पर डिपेंड नहीं करेगा या फिर कम डिपेंड करेगा। तो अगर आप यहाँ देखेंगे तो कंसंट्रेशन तो हमारी डिपेंड करती है, क्योंकि हमको पता है कि अब जो हमारा इनएक्टिव मिक्सचर होता है अगर उसमें फिफ्टी फिफ्टी हो जाए तो वो हमारा ऑप्टिकल इनएक्टिव हो जाता है। तो कंसंट्रेशन की कितना अमाउंट है ये हमारा डिपेंड करता है। प्योरिटी भी डिपेंड करती है हमारी, और लेंथ भी हमारी डिपेंड करती है जो हमारी सैंपल ट्यूब होती है ऑप्टिकल रोटेशन में, लेकिन टेम्परेचर हमारा इस पर इतना ज़्यादा डिपेंड नहीं करता है। तो टेम्परेचर हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इनसिग्निफिकेंट फैक्टर का, कि राइट आंसर हमारा इसका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा नाइन्थ का। फिर हम टेंथ समझते हैं, which can be said with certainly if compound has D D upon twenty five equal to minus nine point two five. तो ये हमारा फिर से वही न्यूमेरिकल है, इसको सॉल्व करके इस बार उन्होंने यहाँ आंसर दे दिया है। अब आपसे पूछ रहे हैं कि ये हमारा कौन सा कंपाउंड हो सकता है। तो the compound has the S configuration, maybe the compound has the R configuration, maybe the compound is not a mesoform. तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या होगा कि ये हमारा कंपाउंड जो है मीजोफॉर्म में नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा। ठीक है, अब हम यहाँ बात करते हैं इलेवंथ है कि एन एल्केन। एक चीज़ और मैं यहाँ बता दूँ, जैसे आप यहाँ कंफ्यूज हो रहे होगे क्या, तो आपने सिंपल देखो कि ये हमारा क्या है यहाँ पर, ये हमारा इक्वल नहीं है। अगर ये 50 वाला होता ना, जैसे बराबर हो जाता 50 तो हमारा मीजो होता। तो आप यहाँ टर्म से सिंपल पता लगा सकते हैं कि जो कंपाउंड हमारे इक्वली नहीं प्रेजेंट होते हैं तो वो हमारा मीजो कंपाउंड नहीं हो सकता, क्योंकि मीजो में क्या होता है, दोनों हमारे इक्वल होंगे, दोनों हमारे क्या होंगे, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाते हैं तब। इलेवंथ हमारा है the an alkane which can exhibit optical activity. तो इनमें से कौन सा हमारा एल्केन है जो हमारा ऑप्टिकल एक्टिविटी शो करेगा, तो आप लोग यहाँ सोचिए। बाकी इसका जो राइट आंसर हमारा क्या है, थ्री मिथाइल हेक्सेन है। आप इसको जब बना के देखेंगे आप यहाँ पर समझ जाएंगे। ठीक है, ट्वेल्थ हमारा है in the absence of specific data और इस it can only be said that R two bromopentane is. अब यहाँ सिंपल ये समझो कि हमारा एक कंपाउंड है टू ब्रोमोपेंटेन जो हमारा आर वाला है, मतलब आर और एस दो होते हैं हमारे नोमेनक्लेचर में। तो यहाँ ये पूछा कि अगर हम उसका आपको पूरा डाटा ना दें, सिंपल आपको केवल ये पता है इस टर्म का नाम, तो आप क्या कह सकते हैं कि वो हमारा डेक्ट्रो होगा, कि वो हमारा लीवो होगा, कि वो ऑप्टिकली एक्टिव होगा, कि वो हमारा chiral होगा। ठीक है, आपको यहाँ बिल्कुल पूरा डाटा नहीं बताया क्या होगा कैसे होगा। तो इसका जो राइट आंसर हमारा क्या होगा कि हाँ ये है, यहाँ पर आप जिसको बनाएंगे ना तो आप एक बात बिल्कुल ऐसे कह सकते हैं कि हमारा क्या होगा, chiral सेंटर होगा। तो ये chiral कंपाउंड होगा। आप जब बना के देखेंगे ऐसे करके तो ये जो बीच का कंपाउंड होगा ये बिल्कुल चारों को अलग अलग शो करता है, तो हमारा chiral वाला कंपाउंड हो जाएगा। फिर हमारा बात करते हैं थर्टीन हमारा है which compound would show optically activity. तो इन चारों में से फिर से आपको बताना है कौन सा हमारा कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिविटी शो करता है। तो जब आप इसको निकालेंगे तो हमारा इसका राइट आंसर क्या निकल के आने वाला है यहाँ पर, डी, यानी कि इसका राइट आंसर क्या है, trans one four di methyl cycloheptane. और इसका एक और चीज़ यहाँ पर, यानी कि ये ट्रांस वाले जो टर्म्स होते हैं मोस्टली यही हमारे यहाँ पर शो करते हैं ऑप्टिकली एक्टिविटी को। बस आप देखिए, बना के देखिए, आप सब समझ जाएंगे सारा।
Of the compound, यानी कि इसमें जो चार हमारे एक कंपाउंड यहाँ पर दिया है which correspond to the general name dichlorocyclobutane, how many are optically active. तो एक कंपाउंड है जो हमारा क्या है जनरल नेम यानी कि जिसका डाइक्लोरोसाइक्लोब्यूटेन है। अब यहाँ पर पूछा है कि ये हमारे कितने ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड बनाएगा। तो जैसे ये आपने ये चीज़ देखी होगी, जैसे मान लो ये कोई कंपाउंड हमारा ए बी सी डी, तो अगर हम इस कंपाउंड को थोड़ा और घुमा के और एक और फॉर्म में बनाएं तो ज़रूरी नहीं है कि केवल ये हो, इसके साथ हमारा जैसे मान लो हमने ऐसे बना दिया, इधर ये चेंज कर दिया, तो ये कंपाउंड भी हमारा ऑप्टिकली एक्टिव हो सकता है। इसको हम एक और रूप में बना सकते हैं, वो भी हमारा हो सकता है। तो इस तरह इन्होंने पूछा है कि ये हमारा कंपाउंड है डाइक्लोरोसाइक्लोब्यूटेन, तो यहाँ ये बताना है कि जो डाइक्लोरोसाइक्लोब्यूटेन है ये कितने ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स को फॉर्म कर रहा है। तो ये ऐसे भी क्वेश्चन हमारे कई बार आते हैं, तो इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा, टू कंपाउंड्स को फॉर्म कर रहा है, यानी कि सी होगा। ठीक है, अब हम यहाँ पूछते हैं पंद्रहवां हमारा है which of the following true of any S enantiomer, यानी कि कोई हमारा एस इनेंशियोमर है उसके लिए यहाँ पर पूछा है कि कौन सा हमारा जो स्टेटमेंट है वो हमारा सही होगा। तो it rotate plane polar light to the right, it rotate plane polar to the left, यानी कि एस है तो हमारा ये राइट की तरफ रोटेट करेगा कि लेफ्ट की तरफ रोटेट करेगा, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। बाकी it is a racemic form होती है या it is mirror image of corresponding R enantiomer. तो ये तो भाई बिल्कुल फिक्स है कि अगर ये इनेंशियोमर है तो ये क्या करेगा, मिरर इमेज देगा और नॉन सुपर इम्पोजिबल वाली। तो इसका जो करस्पॉन्ड are enantiomer है ये एस है, तो इसका जो करस्पॉन्ड are enantiomer होगा उसकी ये क्या होगी, मिरर इमेज होगी। तो इसमें हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी, क्योंकि इसमें ये हमारा बिल्कुल करेक्ट है कि जो आर एस होता है अगर इसको आर वाला इधर कंपाउंड बना दे तो ये क्या होते हैं, एक दूसरे की मिरर इमेज होती है, लेकिन नॉन सुपर इम्पोजिबल होती है। हमारी इनेंशियोमर की यही डेफिनेशन है, mirror image, sorry non superimposable mirror image. ठीक है, तो राइट आंसर हमारा किसका हो जाएगा, डी हो जाएगा। अब हम यहाँ 15 समझते हैं, इनेंशियोमर are, लो इसकी डेफिनेशन भी आ गई, तो वही हमारी होगी non superimposable molecule that are mirror image of each other. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पर, डी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब हमारा यहाँ सिक्सटीन सेवनटीन आता है which of the following is not true for enantiomer. अब यहाँ इनेंशियोमर के लिए कौन सी हमारी चीज़ें चारों में से जो हमारी ट्रू नहीं है, तो आप जब यहाँ सोचेंगे तो आपको एक चीज़ पता लगेगी कि हमारे जो not in true, boiling point, melting point, specific rotation और डेंसिटी। सोचिए सोचिए, बाकी इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर, स्पेसिफिक रोटेशन हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड, बाकी सोचिए क्यों है कैसे आगे। ठीक है, अब हमारा एटीन क्वेश्चन यहाँ पर आता है which statement is true for one three dimethyl cyclobutane. अब इन च-, इन चारों में से कौन सा स्टेटमेंट हमारा इस वाले कंपाउंड के लिए सही है। Only one form of compound is possible, two diastereoisomeric form are possible, two set of enantiomer are possible, the two enantiomer form and one meso compound. तो आप लोग सोचिए, बाकी इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा, टू डाया स्टीरियो आइसोमेरिक। और डाया स्टीरियो आइसोमेरिक क्या होते हैं, जो एक दूसरे की मिरर इमेज भी नहीं होते हैं और एक दूसरे के ऊपर इनहेंस मतलब एक दूसरे पर सुपर इम्पोजिबल भी नहीं होते, यानी कि non superimposable and non mirror image होते हैं हमारे डाई स्टीरियो आइसोमर्स। अब हमारा नाइनटीन क्वेश्चन आता है Which of the statement below correctly describe an achiral molecule. तो इन चारों में से कौन सा हमारा स्टेटमेंट है जो chiral मॉलिक्यूल को शो करता है। तो वीडियो को पुश कीजिए, आप यहाँ पर बनाइए क्या हो सकता है। बाकी बाकी इसका जो राइट आंसर हमारा क्या होने वाला है यहाँ पर डी है कि the molecules might might be a meso compound, यानी कि जो हमारा अकायरल मॉलिक्यूल्स है वो उसकी संभावना हो सकती है वो हमारा meso कंपाउंड हो। इसके पीछे रीजन क्या है कि जो हमारा अकायरल है उसका मतलब क्या है कि उसमें कोई दो ग्रुप हमारे क्या हो सकते हैं, सेम हो सकते हैं ऊपर नीचे, क्योंकि चारों उसमें अलग अलग नहीं होते हैं। तो अगर ये सेम हो सकते हैं तो यहाँ पर हमारी प्लेन ऑफ सिमेट्री आ सकती है, जिस वजह से हमारा कंपाउंड meso compound हो सकता है। ऐसा नहीं है कि हर कंपाउंड meso होगा, लेकिन हाँ meso कंपाउंड ये हमारा हो सकता है। ट्वेंटी हमारा है कि how many chiral stereoisomers can be drawn for. अब ये वाला कंपाउंड तो आपको नोटबुक में बना के देखना पड़ेगा, आप ऐसे इसको नहीं समझ पाएंगे, तो आप स्ट्रक्चर इसका बना के देखिए, C H three C H F connect है, फिर सी एच पे एफ कनेक्ट है, फिर सी एच, और यहाँ पर हमारे दो C H three group attach हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप इसको बना के देखिए, फिर आपको बताना है कि इसमें से कितने हमारे chiral स्टीरियो आइसोमर्स फॉर्म हो सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा, आप लोगों ने बना के देख लिया होगा, डी होगा, चार हमारे यहाँ पे फॉर्म हो सकते हैं। ठीक है, ट्वेंटी वन हमारा आता है कि C H three C H B R C, तो ये general represent what number of stereoisomers. तो अब इसमें फिर से पूछा है कि ये वाला हमारा कंपाउंड कितने हमारे स्टीरियो आइसोमर्स दे रखा है, तो आप इसको फिर से बना के देखिए और चेंज कर करके जगह बना के देखिए टोटल हमारे कितने स्टीरियो आइसोमर्स देगा। तो यहाँ पर आप देखिए, बाकी जो इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा, बी होगा यहाँ पर। ठीक है फ्रेंड्स, बाकी फिर आगे ट्वेंटी टू हमारा है फॉर the general structure, ये वाला there what number of stereoisomer. अब आपको एक और कंपाउंड दिया है यहाँ पर, तो मतलब ऐसे भी हमारे MCQ आ सकते हैं, तो बस आप यहाँ पर कॉपी पे बना बना के देखिए। वीडियो ज़रूरी है पंद्रह से बीस मिनट की होगी, लेकिन आपको जो है इसको लेंथी करके देखना ही पड़ेगा, तभी आपकी प्रैक्टिस होगी ऑर्गेनिक में। ऑर्गेनिक में आपको करना ही करना पड़ेगा ये चीज़। ठीक है, यहाँ पर सिंपल नहीं होता, थोड़ा सा आपको सॉल्व भी करनी पड़ेगी चीज़। तो ये आप इसको सॉल्व कीजिए बना के, फिर देखिए ये कितने हमारे स्टीरियो आइसोमर्स बनते हैं इसके, और इसका जो राइट आंसर हमारा ट्वेंटी टू का वो क्या होगा यहाँ पर फोर होगा, यानी कि इसमें हमारे चार स्टीरियो आइसोमर्स बनते हैं। ट्वेंटी थ्री हमारा आता है। अब हमारे यहाँ पर आपको मिलेंगे स्ट्रक्चर वाले कंपाउंड, तो ऐसे भी हमारे बहुत ज़्यादा पूछते हैं, तो आपको सिंपल वीडियो को पोस्ट करना है, सोचना क्या होगा, बाकी मैं इसका राइट आंसर आपको बता दूंगा। तो which of the following molecule is chiral, तो आपको इन चारों में देखना है कि कौन सा हमारा chiral मॉलिक्यूल है, उसकी पहचान क्या होगी कि वो कंपाउंड जिसके ऊपर चार हमारे अलग अलग ग्रुप अटैच होंगे। तो ट्वेंटी थ्री यहाँ पर है, उसका राइट आंसर हमारा क्या है, बी, यानी कि ये वाला कंपाउंड है, ये हमारा क्या है, chiral है यहाँ पर। ठीक है, अब 24 हमारा आता है the molecule shown are. अब इन चार दोनों में से मॉलिक्यूल्स हमारे शो हो रहे हैं, वो एक दूसरे से क्या कनेक्टिविटी है इनकी, कंस्टिट्यूशन आइसोमर्स है, इनएंशियोमर है, डायस्टेरियोमर्स है, आइडेंटिकल है या कोई भी नहीं है। तो आप यहाँ सोचिए, बाकी जो इसका राइट आंसर क्या है कि ये एक दूसरे की क्या है, इनएंशियोमर्स है। आप जब देखेंगे यहाँ पर आप समझ जाएंगे, देखो मिरर इमेज है एक दूसरे की, और लेकिन एक दूसरे के ऊपर अगर उठा के रखेंगे तो ये हमारे क्या है, नॉन सुपर इम्पोजिबल है, तो ये क्या हो जाएंगे हमारे इनएंशियोमर्स हो जाएंगे। ट्वेंटी फाइव हमारा आता है the molecule shown are. अब इनमें से जो मॉलिक्यूल शो हो रहा है वो हमारा क्या है, यहाँ पर आप देखिए ये वाला कंपाउंड हमारे एक दूसरे ऊपर नीचे हो गए हैं, तो आप इसको यहाँ देखेंगे तो इसका राइट आंसर क्या है, ये भी हमारे क्या है, इनएंशियोमर्स है हमारे। ठीक है, अब हमारा ट्वेंटी सिक्स आता है मॉलिक्यूल बिलो are. अब ये जो मॉलिक्यूल यहाँ शो हो रहे हैं ये क्या चीज़ है, तो ये एक दूसरे के मिरर इमेज भी नहीं है और एक दूसरे के ऊपर नॉन सुपर इम्पोजिबल नहीं है, तो ये वाला टर्म हमारा किस में आता है, डाया स्टीरियो आइसोमर्स में। तो ये हमारे क्या हो जाएंगे, डाया स्टीरियो आइसोमर्स हो जाएंगे।
फिर हमारा आता है which molecule is the meso compound. तो इन तीनों में से कौन सा हमारा कंपाउंड meso compound है। तो प्लेन ऑफ सिमेट्री आप सिंपल यहाँ बनाएंगे अगर, तो आप इन तीनों को देखिए कौन सा हमारा एक दूसरे के ऊपर फिट हो जाएगा अगर हम ऐसे उठा के और ऐसे इसके ऊपर रख देंगे। तो देखो ये वाला अगर रखते हैं ये तो हमारा परफेक्ट फिट, ओ एच के ऊपर ओ एच, सी एच थ्री के ऊपर सी एच और एच के ऊपर एच। ये वाला देखेंगे नहीं, ये हमारा मिक्स नहीं हो रहा है, ये अलग अलग है और यहाँ पे ये हमारा इधर सेम है लेकिन ये वाला हमारा कंपाउंड अलग है। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, यानी कि जो पहला वाला है यही हमारा क्या है, एक meso कंपाउंड है यहाँ पर, ठीक है, जिसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री भी प्रेजेंट है और एक दूसरे पर चिपके हुए। फिर एटीन है which which structure represent S one chloro one fluoro ethane. अब यहाँ पर बताना है कि वन क्लोरो वन फ्लोरो ईथेन है लेकिन वो एस फॉर्म में इनमें से कौन सा है। तो ये तीन आपके सामने दिए हैं, आप यहाँ पहचानिए ट्वेंटी एट का यहाँ पर। तो इसका जो राइट आंसर है कि यहाँ पर एक में नहीं है, यहाँ पर एक से ज़्यादा भी हमारे हो सकते हैं, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, more than one of the above. फिर यहाँ आपको देखना है which structure represent S two bromobutane. देखिए एस टू ब्रोमोब्यूटेन, इस क्वेश्चन में आप कंफ्यूज तो नहीं होगा, ये वाला जो मैंने यहाँ ट्वेंटी एट बताया, यहाँ पर ये समझो कि वन का हमारा इसलिए है, टू का हमारा इसलिए है और थर्ड का हमारा ये वाला था। तो यहाँ पर ये था कि एक में नहीं बनना था हमारा, ये था ना एक से ज़्यादा में बनना था, इसलिए ये हमारा जाएगा more than one of the above. Simple है। यहाँ पे क्या पूछा था कि which structure represent two bromobutane. अब यहाँ पर टू ब्रोमोब्यूटेन कौन सा स्ट्रक्चर हमारा शो कर रहा है, तो आप इसको पहचानिए। बाकी इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या होगा, पहला वाला, ठीक है। तो ये वाला कंपाउंड है, ये हमारा शो कर रहा है एस टू ब्रोमोब्यूटेन। थर्टी हमारा है इनएंशियोमर्स आर। तो इनएंशियोमर्स क्या होते हैं ये चीज़ आपको यहाँ पहचाननी है। तो इनएंशियोमर्स की अगेन हमारा सिंपल वही सेम आ गया है, डबल हो जाते हैं कभी कभी। तो non superimposable mirror that are mirror image of each other. Thirty one हमारा आता है which of the following compound does not possess axis of symmetry. तो यहाँ पर कौन सा हमारा कंपाउंड जो एक्सिस ऑफ सिमेट्री नहीं दे रहा है, तो आप लोग यहाँ सोचिए। बाकी इसका राइट आंसर हमारा क्या है, तीसरा वाला, ये वाला कंपाउंड है जो एक्सिस ऑफ सिमेट्री नहीं दे रहा है। फिर यहाँ पर दिया है which of the following definition of asymmetric reaction is most accurate. तो यहाँ पर जो हमारा असिमेट्रिक रिएक्शन है इसके लिए कौन सा डेफिनेशन मोस्ट एक्यूरेट रहेगी, तो इन चारों को आप स्टडी कीजिए। बाकी इसका राइट आंसर क्या होगा हमारा सी वाला, कि a reaction which create a new chiral centre with selectivity for one enantiomer dienantiomers over another. तो इसको आप समझिए, इसका हमारा राइट आंसर क्या है, सी है। थर्टी थ्री हमारा आता है which of the following group has the highest priority according to the Cahn Ingold Prelog, यानी कि सी I P जो हमारा sequence rules था उसके अकॉर्डिंग किसकी हमारी प्रायोरिटी ज़्यादा होगी। तो सिंपल है कि कार्बन के साथ जो हमारा कंपाउंड सबसे ज़्यादा एटॉमिक नंबर वाला हो, तो यहाँ पर क्लोरीन है, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ ओ है, यहाँ पर भी ओ है, तो यहाँ पर क्लोरीन का हमारा सबसे ज़्यादा होता है, तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर C S two C L. फिर थर्टी फोर आता है which is correct assignment of chirality of C one and C two of the following, यानी कि ये हमारा एक यहाँ पर देखिए एक ये कंपाउंड है, एक ये कंपाउंड है, तो यहाँ पर ये पूछा है कि इसमें से कायरलिटी के लिए कौन सा हमारा असाइनमेंट सही होगा, यानी कि जो इसके सीधा नाम पूछा है कि क्या नाम है कैसे है। तो आप इसको जब सॉल्व करेंगे तब आपको पता लगेगा कि इसका हमारा राइट आंसर क्या है, डी वाला है, कि ये टू हमारा आर है और थ्री हमारा एस है। आप इसको सॉल्व करेंगे बहुत ज़्यादा ईजी है। फिर थर्टी फाइव हमारा आता है which of the following compound exhibit enantiomers. तो इन चारों में से कौन सा कंपाउंड हमारा एनेंशियोमर्स करता है, तो आप इनको चाहें तो और ब्रॉड लेवल में अपनी नोटबुक बना के चेक कर सकते हैं। इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा, ये वाला होगा।
ठीक है, 36 हमारा आता है it is possible to distinguish between optical isomers by. अब ऑप्टिकल कोई हमारे आइसोमर्स है, उसको अगर हमें चेंज करना है, डिस्टेंस बताना है, डिफ्रेंशिएट करना है, तो इनमें से चारों में से कौन सा हमारा टेस्ट इसके लिए परफेक्ट रहेगा। तो 36 का हमारा आंसर क्या है, पोलैरीमेट्री, क्योंकि पोलैरीमेट्री था जिसमें हम क्या कर रहे थे, यहाँ से पीपीएल लाइट पास करके यहाँ वो लगा के और यहाँ देख रहे थे कि वो इधर रोटेट कर रहा है कि इधर कर रहा है कि प्लेन निकल रहा है। तो इधर कर रहा है, अगर राइट कर रहा है डी हो गया, लेफ्ट कर रहा है एल, एल हो गया और सीधा निकल गया तो स्ट्रेट हो गया। तो ये चीज़ों के बेस पे हम पोलैरीमीटर से पता कर रहे थे कि वो हमारा ऑप्टिकल एक्टिव है कि नहीं है। फिर 37 आता है कि which of the following compound is optically active compound. इन चारों में से कौन सा हमारा कंपाउंड जो ऑप्टिकली एक्टिव है, तो आप सोचिए इन चारों को बना के देखिए। बाकी जिसका राइट आंसर हमारा क्या है, डी वाला, ये हमारा कंपाउंड है जो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड होगा। 38 हमारा आता है which of the following is the definition of chirality. अब कायरलिटी के लिए इनमें से कौन सी डेफिनेशन परफेक्ट रहेगी, तो यहाँ सोचिए। बाकी इसका राइट आंसर हमारा क्या है, C, the non superimposability of objection of it is mirror image. फिर हमारे यहाँ आता है कि which of the following compound is are chiral, यानी कि इनमें से कौन सा कंपाउंड हमारा chiral है, तो आप यहाँ सोचिए। बाकी इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा, डी, यानी कि सिर्फ हमारा पहला वाला कंपाउंड है, ये हमारा क्या है, chiral कंपाउंड है। ठीक है, 40 हमारा आता है which symmetry element make the given compound achiral. अब जैसे हमारे प्लेन ऑफ जो हमारी सिमेट्री थी वो हमारी तीन तरह से यहाँ देखने को मिलती थी, plane of symmetry, centre of symmetry, axis of symmetry, एक ये भी थी हमारी अल्टरनेट एक्सिस सिमेट्री। तो इन चारों में से कौन सी हमारी सिमेट्री है जो इस चीज़ को हमें chiral शो करने में हेल्प करेगी, तो बाकी इसका राइट आंसर हमारा क्या है, सेंटर ऑफ सिमेट्री, बी हमारा इसका राइट आंसर है। ठीक है, बाकी आप लोग यहाँ देखिए एक बार और प्रैक्टिस कीजिए। इसका राइट आंसर हमारा क्या है, बी। 41 हमारा है फॉलोइंग पेयर is chiral और अकायरल। अब आपको ये बताने कौन सा कंपाउंड में chiral है अकायरल है, तो कुछ ऐसे क्वेश्चन भी आएंगे, आप बहुत ज़्यादा इजी है, तो आप यहाँ देखिए। बाकी इसका राइट आंसर क्या है, ये वाला हमारे कंपाउंड क्या है, एक दूसरे के chiral कंपाउंड है ये वाले। ठीक है, ये मतलब फॉलोइंग पेयर हमारा क्या है, chiral है कि अकायरल, तो हमारे क्या होंगे, chiral कंपाउंड होंगे, अकायरल सॉरी ये अकायरल कंपाउंड। ठीक है, अब हमारा 42 यहाँ पर आता है फॉलोइंग पेयर is achiral और chiral. अब इसमें से बताओ कौन सा chiral है अकायरल है, तो ये वाले कंपाउंड हमारे क्या होंगे, chiral होंगे, ये दोनों के दोनों chiral कंपाउंड है। ठीक है, फिर देखा है फॉलोइंग पेयर is achiral और chiral, फिर आपको बताना है 43 में, तो ये वाले कंपाउंड आप यहाँ देखेंगे तो ये हमारे क्या है, chiral है। और chiral अकायरल आपको किसके बेस पे मिलने वाले हैं, वो कार्बन को आपको देखना है कि वो चारों के पास डिफरेंट डिफरेंट अटैच है कि सेम अटैच है। तो अगर आप यहाँ देखोगे तो ये कार्बन के ऊपर हाइड्रोजन, फ्लोरीन, ब्रोमीन और ये पूरा ग्रुप, ये मतलब ये हमारे क्या है, chiral है। और मैं पीछे अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ भी आप देखेंगे ये चारों हमारे अलग अलग हैं, तो ये हमारा क्या होगा, chiral होगा। बहुत ज़्यादा इजी है। और यहाँ देखोगे तो ये chiral है अकायरल, तो यहाँ अगर देखोगे तो ये सी एच थ्री, ये सी एच थ्री, ये हमारे क्या है, दो सेम कंपाउंड हो गए, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, अकायरल हो जाएगा। बहुत ज़्यादा ईजी है, बस कंफ्यूज मत होना, बहुत ही आराम से सारा कुछ हो जाएगा। अब आपको ये बताना है कि ये हमारा आर है कि एस है, तो आर एस के लिए आपको सबसे पहले प्रायोरिटी देखनी है, उसके बाद आपको पता लगाना है कि किस तरह हमारी मूवमेंट हो रही है और उसके बेस पे ये सारी वीडियोज़ मैं ऑलरेडी आपको यूनिट फर्स्ट में पढ़ा चुका हूँ, बहुत ज़्यादा ईजी है, एक बार फिर से सबको देखिए और फिर पता लगाइए। तो यहाँ पर इसका हमारा राइट आंसर क्या होने वाला है, ये हमारा क्या है, आर कंपाउंड है। ठीक है, अब यहाँ पर हमारा 45 आता है असाइन are और एस, तो ये वाला हमारा क्या है, तो ये भी हमारा क्या है, एक आर कंपाउंड है, ठीक है। फिर 46 हमारा आता है असाइन आर और एस कॉन्फ़िगरेशन, तो ये वाला कंपाउंड क्या आप इसको देखिए, मैं जल्दी कराऊँ, आप लोग जल्दी मत कीजिए, टाइम देकर अपना अच्छे से देखिए। तो ये वाला कंपाउंड हमारा क्या होगा, यहाँ पर एस होगा 46 वाला, ठीक है। 47 हमारा आता है असाइन आर और एस कॉन्फ़िगरेशन, तो ये वाला कंपाउंड हमारा क्या होगा, एस होगा, ठीक है। बाकी 48 हमारा आता है असाइन आर और एस, तो इसमें से कौन सा, इसको आप बहुत अच्छे से थोड़ा सा स्टडी करके अच्छे से देखिएगा। बाकी इसका राइट आंसर क्या है कि ये हमारा क्या होगा, एस कॉन्फ़िगरेशन वाला होगा, ठीक है। 49 हमारा आता है असाइन आर और एस कॉन्फ़िगरेशन, तो ये हमारा क्या होगा, इसको भी आप देखेंगे तो ये हमारा क्या निकलेगा, एस निकलेगा, ठीक है। अब 50 हमारा आता है असाइन आर और एस कॉन्फ़िगरेशन, तो यहाँ पर आप देखिए गौर से क्या होगा, प्रायोरिटी देखिए, सारा कुछ आपको सॉल्व करने में टाइम लगेगा, ये मत सोचना कि इतनी जल्दी हो जाएगा। तो ये हमारा क्या होगा, यहाँ पर कंपाउंड एस होगा। तो ये हमारे 50 क्वेश्चन यहाँ हो गए। अब आपको क्या करना है होमवर्क के रूप में, क्योंकि इसमें प्रैक्टिस आपको ज़्यादा चाहिए, तो 5 MCQ आपको दिए जा रहे हैं, आप उनको देखिए और यहाँ पर आपको जो है उसका आंसर कमेंट्स में लिख के बताना है। तो पहला हमारा 51 है कि इसमें से आर और एस कौन सा होगा, इसको आप देखिए एक बार नोट डाउन करके अच्छे से पता लगाइए और कमेंट्स में इसका आंसर बताइए। 52 ये है, इसका भी आपको आंसर कमेंट्स में लिखना है, ये वाला कंपाउंड आपको दिख रहा होगा। 53 भी आपको ये दिख रहा होगा, आप चाहे इनके स्क्रीनशॉट लीजिए, कुछ भी कीजिए। फिर 54 ये हमारा है, इसका आपको आंसर कमेंट्स में लिखना है, और ये हमारा है 55। तो ये पांच आपके लिए क्वेश्चन है, इसको आपको जो आंसर है कमेंट में लिख के बताना है कि कौन सा हमारा आर है, कौन सा हमारा एस है, और आर एस कॉन्फ़िगरेशन बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, समझ आई होगी। थोड़े से टफ होते हैं हमारे ऑर्गेनिक MCQ, तो बस आपको इसमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। बाकी ऑलरेडी सभी की वीडियोज़ कवर हैं SYLLABUS वाली, तो उससे आपको सभी की प्रैक्टिस हो जाएगी। तो सारा कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप एक बार विजिट करना। बाकी ये वाले जो पीडीएफ की नोट्स हैं बहुत जल्दी हम website पे अपलोड कर देंगे। तो बस मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, टेक केयर, अपना लोग आप लोग ख्याल रखिएगा, बाय बाय।